हेलो एवरीवन, आज हम लोग करेंगे लेसन 19 आश्रम का अनुमानित व्यय की रीडिंग और एक्सप्लेनेशन, और इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स पहले ही कर दिए गए हैं। तो ये जो लेसन है ये बेस्ड है गांधी जी पे, जो कि अहमदाबाद में एक आश्रम खोलना चाहते थे। आश्रम का जो खर्च आएगा खोलने में और उसे चलाने में, तो उसी से रिलेटेड गांधी जी एक बजट बनाते हैं। तो ये लेसन उसी पर है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। आरंभ में संस्था आश्रम में 40 लोग होंगे। कुछ समय में इस संख्या के 50 हो जाने की संभावना है। हर महीने औसतन 10 अतिथियों के आने की संभावना है। यहाँ पे जो आश्रम में लोग रहने आएंगे उन्हें अतिथि कहा गया है। इनमें 3 या 5 सपरिवार होंगे, इसलिए स्थान की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि परिवार वाले लोग अलग रह सकें और शेष एक साथ। अब इस आश्रम में किस किस चीज़ की ज़रूरत है वो बताया गया है। इसको ध्यान में रखते हुए 3 रसोई घर हों और मकान कुल 50,000 वर्ग फुट क्षेत्रफल में बने तो सब लोगों के लिए लायक जगह हो जाएगी। क्षेत्रफल यानी कि एरिया। इसके अलावा 3000 पुस्तकें रखने लायक पुस्तकालय और अलमारियां होनी चाहिए। पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी। दक्षिण अफ्रीका से लौटकर गांधी जी ने अहमदाबाद में एक आश्रम की स्थापना की। उसके प्रारंभिक सदस्यों तथा सामान आदि का विवरण पाठ में है। तो ये जो पाठ है वो उस आश्रम पे आधारित है जो कि महात्मा गांधी जी अहमदाबाद में खोलना चाहते थे। कम से कम 50 एकड़ जमीन खेती करने के लिए चाहिए, जिसमें कम से कम 30 लोग काम कर सके। इतनी खेती के औजार चाहिए, यानी कि 50 एकड़ जमीन खेती के लिए भी होनी चाहिए। आश्रम में सिर्फ लोगों को आश्रय नहीं दिया जाएगा, बल्कि जो काम करना चाहे वो काम भी कर सकते हैं। इनमें कुदालियों, फावड़ों और खुर, सॉरी, खुरपों की ज़रूरत होगी। बढ़ईगिरी के निम्नलिखित औजार भी होने चाहिए। बढ़ईगिरी यानी कि कारपेंट्री, लकड़ी का सामान बनाना। 50 बड़े हथौड़े, 3 वसूले, 5 छोटी हथौड़ियाँ, 2 एरन, 3 बम, 10 छोटी बड़ी छैनियाँ, 4 रंदे, 1 सालनी, 4 केतियाँ, 4 छोटी बड़ी बेगनियाँ, 4 आरियाँ, 5 छोटी बड़ी सड़ाइयाँ, 20 रतल कीले छोटी और बड़ी, 1 मोंगरा यानी कि लकड़ी का हथौड़ा, मोची के औजार। यानी ये सब, ये सब औजारों की उन्हें ज़रूरत पड़ेगी कारपेंट्री करने के लिए। और मोची जो कि जूते बनाता है और सिलता है, उनके भी औजार आश्रम में होने चाहिए।
मेरे अनुमान से इन सब पर कुल पाँच रुपया खर्च आएगा। उस समय समय बहुत सस्ता था, इसीलिए पाँच रुपये यहाँ पे कम लग रहे होंगे, लेकिन पाँच रुपये में ये सारा सामान आ जाएगा। रसोई के लिए आवश्यक सामान पर एक सौ पचास रुपये खर्च आएगा। स्टेशन दूर होगा तो सामान को या मेहमानों को लाने के लिए बैलगाड़ी चाहिए। मैं खाने का खर्च दस रुपये मासिक प्रति व्यक्ति लग, लगाता हूँ। मतलब कि हर एक इंसान या व्यक्ति पे दस रुपये का खर्च खाने का आएगा। मैं नहीं समझता कि हम यह खर्च पहले वर्ष में निकाल सकेंगे। वर्ष में औसतन पचास लोगों का खर्च छः हजार रुपये आएगा। मुझे मालूम हुआ है कि प्रमुख लोगों की इच्छा यह है कि अहमदाबाद में यह प्रयोग एक वर्ष तक किया जाए। यदि ऐसा हो तो अहमदाबाद को ऊपर बताया गया सब खर्च उठाना चाहिए, यानी कि आश्रम खुले, लोग आए और सारा खर्च भी उठना चाहिए। मेरी मांग तो यह भी है कि अहमदाबाद मुझे पूरी ज़मीन और मकान सभी दे दे तो बाकी खर्च मैं कहीं से कहीं और से या दूसरी तरह जुटा लूँगा। अब चूँकि विचार बदल गया है, इसीलिए ऐसा लगता है कि एक वर्ष का या इससे कुछ कम दिनों का खर्च अहमदाबाद को उठाना चाहिए। यदि अहमदाबाद एक वर्ष के खर्च का बोझ उठाने के लिए तैयार ना हो तो ऊपर बताए गए खाने के खर्च का इंतज़ाम मैं कर सकता हूँ। चूँकि मैंने खर्च का यह अनुमान जल्दी में तैयार किया है, इसलिए यह संभव है कि कुछ मदे कुछ मदे यानी कि कुछ चीज़ों की सूची मुझसे छूट गई हो। इसके अतिरिक्त खाने के खर्च के सिवा मुझे स्थानीय स्थितियों की जानकारी नहीं है, इसलिए मेरे अनुमान में भूलें भी हो सकती है। यानी कि गांधी जी तो अनुमान लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एग्जैक्ट नहीं है, थोड़ा कम बेसी भी हो सकता है। अहमदाबाद में स्थापित आश्रम का संविधान स्वयं गांधी जी ने तैयार किया था। इस संविधान के मसविदे यह पता मसविदे से पता चलता है कि वह भारतीय जीवन का निर्माण किस प्रकार करना चाहते थे। यानी कि अहमदाबाद के आश्रम में कैसे होना चाहिए, क्या होना चाहिए, यह सूची गांधी जी ने तैयार की है। वह नहीं चाहते थे कि लोग भले ही आश्रम में आश्रय लेने आए, लेकिन वह हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे और उनका रहन सहन चलता रहे। वह चाहते थे कि वह लोग कुछ काम भी करें। तो इसी से पता चलता है कि वह भारतीय लोगों को भी किस तरह का जीवन देना चाहते थे या चाहते थे कि भारतीय लोग अपना जीवन किस तरह बिताएँ।
यदि अहमदाबाद सब सब खर्च उठाए तो विभिन्न मदों में खर्च इस तरह होगा, विभिन्न चीज़ों पे इस तरह का खर्च आएगा। किराया, बंगला और खेत की ज़मीन, किताबों की अलमारियों का खर्च, बढ़ई के औजार, मोती के औजार, यानी कि ये सब खर्च होंगे। चौके का सामान यानी कि रसोई घर का सामान, एक बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी, एक वर्ष के लिए खाने का खर्च छः हजार रुपये। तो ये सारे खर्च आने वाले थे आश्रम को चलाने के लिए। और आश्रम में किस किस चीज़ों की ज़रूरत थी? चार पतीले चालीस आदमियों का खाना बनाने के योग्य, यानी कि चालीस आदमियों का खाना बनाने के लिए चार पतीले कम से कम होने चाहिए। दो छोटी पतीलियाँ दस आदमियों के योग्य, तीन पानी भरने के पतीले या तांबे के कलशे, चार मिट्टी के घड़े, चार तिपाइयाँ, एक कढ़ाई, दस रतल खाना पकाने योग्य, तीन कलछियाँ, दो आटा गूंदने की परातें, एक पानी गर्म करने का बड़ा पतीला, तीन केतलियाँ, पांच बाल्टियाँ या नहाने का पानी रखने के लिए बर्तन, पांच पतीले के ढक्कन, पांच अनाज रखने के बर्तन, तीन तैया, दस थालियाँ, दस कटोरियाँ, दस ग्लास, दस प्याले, चार कपड़े धोने के टब, दो छलनियाँ, एक पीतल की छलनी, तीन चक्कियाँ, दस चम्मच, एक करछा, एक इमाम दस्ता मसूली, तीन झाड़ू, छः कुर्सियाँ, तीन मेज़ें, छः किताबें रखने के लिए अलमारियाँ, यानी कि छः अलमारियाँ होनी चाहिए, तीन दवाते, छः काले तख्ते, छः रैक, तीन भारत के नक्शे, तीन दुनिया के नक्शे, दो बम्बई अहाते के नक्शे, एक गुजरात का नक्शा, पांच हाथ करधे, बढ़ई के औजार, मोती के औजार सॉरी मोची के औजार। खेती के औजार, चार चारपाइयाँ, एक गाड़ी, पांच लालटेन, तीन कमोड, दस गड्ढे, तीन चैम्बर पाट, चार सड़क की बत्तियाँ। तो ये सब सामानों की सूची गांधी जी ने बनाई कि इतना तो कम से कम चाहिए ही होगा। लास्ट पैराग्राफ, मेरा ख्याल है कि हमें लुहार और राजमिस्त्री के औजारों की भी ज़रूरत होगी। दूसरे बहुत से औजार भी चाहिए, किंतु इस हिसाब से मैंने उनका खर्च और शिक्षण संबंधी सामान का खर्च शामिल नहीं किया है। शिक्षण के सामान में चार सॉरी पाँच छः देशी हथकरघों की आवश्यकता होगी। लिखा गया है ये मोहनदास करमचंद मोहनदास करमचंद गांधी जी द्वारा।
तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि गांधी जी एक आश्रम खोलना चाहते हैं। उन्हें आशंका है कि पहले पचास लोग आएँगे रहने और पचास लोगों के पूरे साल का क्या खर्च होगा, उन्हें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी, वो किस तरह रहेंगे, उनके खाना पीना बनाने का क्या प्रबंध होगा, उनके नहाने धोने, कपड़ा धोने, हर एक छोटी सी छोटी पहलू पे गांधी जी की नज़र गई है और उन्होंने इन सब की सूची भी बनाई है। वह कहते हैं कि आश्रम में रहने आए हैं तो सिर्फ रहने ना लगे, बल्कि जिनमें काम करने की क्षमता है वे काम भी करें और वहाँ पे शिक्षा का भी प्रबंध होना चाहिए। और इसी तरह की ज़िंदगी गांधी जी आश्रम में आए लोगों को देना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों से ये भी पता चलता है कि गांधी जी देशवासियों को कैसे जीवन गुजारना चाहते थे कि वो किस तरह का जीवन गुजारे, यानी कि सब कोई कुछ ना कुछ करे, ऐसा ना हो कि बिना काम के बैठा रहे। तो बच्चों, हमें इस लेसन से बहुत ही अच्छी तरीके से पता चलता है कि हम किस तरह किसी भी काम का बजट बना सकते हैं कि किन किन चीज़ों की, किन किन बातों की ज़रूरत पड़ सकती है। और जब एक बार ये बजट बन जाए तो लगभग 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 हम उसी हिसाब से चल सकते हैं। लेकिन अगर हम अंधाधुंध सब कुछ करें तो सब कुछ बिगड़ भी जाता है। तो इससे हमें यह ज़रूर समझ आता है कि बजट बनाना कितना ज़रूरी होता है और गांधी जी के क्या ख्याल थे आश्रम के बारे में और देशवासियों के बारे में। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स के लिए आप हमारा चैनल ज़रूर विजिट कीजिएगा। Thank you very much everyone.